बच्चों अब हम करेंगे एक्सरसाइज 11.3 का क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6 के दो पार्ट है हमारे पास। पहला पार्ट है कि form expressions using T and 4, use not more than one number operations and every expression must have T in it. अब वो क्या कह रहे हैं कि आपको टी एंड 4 ये यूज़ करके आपको एक्सप्रेशन लिखनी है एंड इसके अंदर सिर्फ आप वन नंबर ऑपरेशन ही कर सकते हो। वन नंबर ऑपरेशन का मतलब सिर्फ एक ही ऑपरेशन, यानी कि या तो आप एक बार एडिशन कर लो या सब्ट्रैक्शन का ऑपरेशन यूज़ कर लो या मल्टीप्लिकेशन या डिवीज़न। आप ये नहीं कि एडिशन सब्ट्रैक्शन कर लिया दोनों खट्टे एक साथ, कुछ नहीं यूज़ कर सकते, सिर्फ एक ही। एंड वो ये कहता है कि every expression must have T, T होना ज़रूरी है, मगर साथ में ये नहीं कि टी को उड़ा दिया, नहीं, टी ज़रूरी है। ओके, तो यहाँ पे क्या है हमारे पास कि टी एंड you करना है, टी एंड 4 यूज़ करना है। तो एक एडिशन से सबसे पहले करते हैं। अगर मैं एडिशन से बनाऊंगा तो क्या बनेगा, 4 प्लस टी, या इसको मैं टी प्लस 4 भी कह सकता हूँ ना, एक ये बन गया। देन एक हम क्या बना सकते हैं एडिशन के बाद, सब्ट्रैक्शन का बना लेते हैं कि 4 माइनस टी हो सकता है, या इसके अलावा हम ये भी लिख सकते हैं कि टी माइनस में 4, ये भी एक एक्सप्रेशन हो गया सब्ट्रैक्शन का। एक ऑपरेशन हो रही है, बस हमने आगे पीछे पलट दिया। देन इसके अलावा और क्या बना सकते हैं, डी बना, कोई और बनाना हो तो मल्टीप्लिकेशन का देखिए 4 मल्टीप्लाई बाय टी हो सकता है, हो सकता है बिल्कुल। अब टी मल्टीप्लाई बाय 4 लिखो या 4 मल्टीप्लाई बाय टी, बात तो एक ही है ना। देन ई बनाना हो, जैसे कि 4 को हमने डिवाइड कर दिया टी से, या हम ऐसे भी बना सकते हैं कि हमने टी अपॉन 4 लिख के, ये भी तो एक्सप्रेशन है। तो क्या हुआ, यहाँ पे ऑपरेशन एक लग रहा है और टी भी आ ही रहा है। ओके, देन देखो हमारे पास बी पार्ट है, form expression using y 2 and 7। हमें तीन यहाँ पे दे दिए गए, दो कांस्टेंट एक variable. Okay, every expression must have y in it, y होना जरूरी है, ठीक है। Use only 2 number operations and this should be different. वो ये कह रहा है कि आपको y 2 एंड 7 यूज़ करके क्या करनी है, एक्सप्रेशन बनानी है, y होना ज़रूरी है। तीसरी चीज़ वो क्या कह रहा है, दो ऑपरेशन ही यूज़ कर सकते हो, ये नहीं कि किसी एक ऑपरेशन को दो बार यूज़ कर लिया, नहीं, दो ऑपरेशन यूज़ कर सकते हो। एडिशन सब्ट्रैक्शन कर लिया, जैसे एडिशन के साथ मल्टीप्लिकेशन यूज़ कर लिया, या मल्टीप्लिकेशन डिवीज़न कर लिया, या मल्टीप्लिकेशन सब्ट्रैक्शन कर लिया, मतलब दोनों दो होने चाहिए मगर दोनों के दोनों अलग होने चाहिए। क्लियर? जल्दी से बना लेते हैं, कोई बात नहीं। आइए एक क्या बना सकते हैं हम, जैसे हमने y लिखा तो एक बार टू ऐड कर दिया एंड माइनस सेवन कर दिया, बन गई। और क्या बना सकते हैं हम, two minus seven divided by seven, मतलब टू माइनस वाई अपॉन में सेवन हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है। ऐसी और क्या बना सकता हूँ मैं, सेवन माइन प्लस कर लो टू अपॉन में वाई बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं, क्योंकि ऑपरेशन देखो अलग अलग है, एक एडिशन और एक डिवीज़न हो गया। और क्या बना सकते हैं, अब है two plus y minus y, two plus seven minus y बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं। ऐसी और क्या बना सकते हो, two multiply by y divided by seven बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं। देन देखो और क्या बना सकते हो कि सेवन मल्टीप्लाई बाय टू अपॉन में वाई, ऐसे बना लो, या फिर कुछ और बनानी हो सेवन माइनस में वाई अपॉन में टू, ये भी तो एक्सप्रेशन है हमारे पास, ठीक है ना। देन कोई और बनानी हो, ऐसे आप पता नहीं कितनी बना सकते हो, टू माइनस में सेवन अपॉन में वाई, ऐसे बना लो, बात एक ही है ना हमारे पास। तो क्या हो गया, बहुत सारी एक्सप्रेशन है हमारे पास बनाने के लिए, जैसे मर्जी बना सकते हो आप, ठीक है। ऐसे बहुत सारी बन जाएगी, यही नहीं बहुत सारी बन जाएगी। तो इसको आपको इस तरीके से बतानी है जहाँ पे क्या हो, वाई तो आएगा ही आएगा, साथ में क्या दो ऑपरेशन लगेंगे वो नो अलग। तो यहाँ पे जो भी हमने लगाया सारे अलग लगाए हैं, जैसे कि इसमें सब्ट्रैक्शन हो रहा है साथ में डिवीज़न हो रहा है, मल्टीप्लिकेशन साथ में डिवीज़न, मल्टीप्लिकेशन साथ में डिवीज़न, एडिशन एंड डिवीज़न, तो बहुत सारी ऐसे, ठीक है। तो मिलते हैं अब अगली एक्सरसाइज 11.4 पे। ये आज ख़त्म हो गई है। कोई भी डाउट हो कुछ भी हो तो कमेंट बॉक्स में डाल देना, मैं हेल्प करूँगा। ओके, एंड वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you.